हमने अपने घरों में चीटियों को चलते तो ज़रूर देखा है खास कर उन जगा उपर जहां कुछ खाने को मिलता है बहुत कम समय में पड़ी संख्या में चीटियां उस थान पर जमा हो जाती है और उस भोजन का सेवन करना शुरू कर देती है उन्हें देख कर हमें पता चलता है कि वे एक लाइन में यात्रा करते हैं जैसे कि उनके लिए एक निशन बनाया गया है और वे इसके माध्यम से चल रहे हैं तो चीटिया एक लाइन में क्यों यात्रा करती है और वो रेंडमली इधर उधर क्यों नहीं भागती तो आईए आज हम इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं कि चीटिया एक लाइन में क्यों पहले जानते हैं चीटियों के बार में एंस एक सोशल इंसेक्स है और बड़ी कॉलोनीज में रहते हैं हमें अक्सर लाल चीटियों को अपने घरों की दिवारों के अंदर अपने कॉलोनीस का निर्मन करते हुए देखा है वे भोजन की तलाश में बड़ी दूरी तै करते हैं और इसके अलवा वे किसी भी मैप या नैविगेशन का उप्योग नहीं करते हैं और केवल रास्ता खोजने के लिए अपने खुद के मेकेनिजम पर निर्भर करते हैं तो वे एक लाइन में कैसे चलते हैं? फूड सोर्स से घर लौटने वाली चीटी ट्रेल फेरोंस को छोड़ देती है जो की अन्य चीटियों द्वारा स्मेल किया जाएगा वे इस निशान का फॉलो करेंगे और इस तरह घर लौटने वाले प्रत्यक वर्किंग एन्ज को अपने अब्डॉमिनल ग्लैन से ट्रेल फेरोंस जारी करना होगा जब तक food source मौझूद है तब तक ट्रेल फेरोंस की सीक्वन्स बनाये रखने में मदद मिलेगी एक बार भोजन के source का सेवन करने के बाद लौटनी वाली चीटिया रास्ते में कोई ट्रेल फेरोंस नहीं चोड़ेंगे और लास्टली ट्रेल फेरोमोंस के सीक्वंस फीकी पढ़ जाएंगी वरकर एंस पाथ को फॉलो करना बंद कर देगा और अधिक भोजन के लिए अपनी खोच शुरू करेगा शीटियों के अन्य स्पीसिस की तरह लाइक आर्मी एंस पूरी तरह से अंधी है और हजारों या लाखों की ताकाट से कॉलोनीज में रहती है ये केमिकल कम्यूनिकेशन सिस्टिम जिसमें केमिकल फिरोमोंस होते हैं उनका उप्योग करके अन और्गनाइस तरीके से फोरेजिंग ग्रेट करते हैं तो अब आपको पता चल ही गया होगा कि क्यों चीटिया एक ही लाइन में चलती है तो अगर इससे जुड़ी आपके पास और भी कुछ जानका रही है तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताए और अगर आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया होगा तो इसे लाइक, शेर और सब्सक्राइब सरूर करें और अगले वीडियो तक के लिए अलवेदा दोस्तो धन्यवाद